नमस्कार, Ajit वेब टीवी देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं रोहिणी ओब्रॉय और आप देख रहे हैं खबरों के आईने से। इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं Ajit Samachar से न्यूज़ एडिटर विकास सचदेवा जी। विकास जी, मैं स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
जी धन्यवाद।
तो सबसे पहले हम अपने कार्यक्रम की शुरुआत हैप्पी न्यू ईयर से करेंगे। नया साल सबके लिए मंगलमय हो, सभी के लिए हम प्रार्थना करते हैं भगवान से कि आने वाला ये साल सबके लिए खुशियों भरा आए। इसके बारे में हम थोड़े से विचार चर्चा करेंगे विकास सर से। सर, थोड़े से आप भी अपने साझा कीजिए विचार।
अ, जी मैं सभी दर्शकों को जो हमारा कार्यक्रम है खबरों के आईने से हम अपनी तरफ से बहुत बहुत मंगल कामनाएँ देते हैं आप सभी दर्शकों को। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत सी खुशियाँ लेके आए, बहुत सी सफलताएँ लेके आए।
बिल्कुल।
थोड़ा सा प्रकाश डालना चाहूँगा रोहिणी जी नए साल के बारे में कि ये नए साल पर हम लोग जश्न मनाते हैं, बहुत उत्साह से इसका इंतज़ार भी करते हैं, बहुत उत्सुकता से इंतज़ार करते हैं कि कब नया साल आएगा।
हम्म हम्म बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
31 दिसंबर की रात को या 1 जनवरी जब शुरू होगा तो तब किस तरह से हम नया साल मनाएँ या कैसे उसकी प्लानिंग भी करते हैं पूरी तरह से।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो मैं बताना चाहूँगा कि आज से 4000 साल पहले नया साल मनाने का एक जो ट्रेंड है, जो रिवाज है, वो शुरू हुआ था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म ओके।
लेकिन तब ये रिवाज जो नया साल था तब 1 जनवरी को नहीं 21 मार्च को मनाया जाता था, बसंत पंचमी के आगमन पर।
हम्म। ओके। हम्म।
तो उसके बाद धीरे धीरे ये ट्रेंड बदला और रोम के ही एक राजा ने ईसा पूर्व एक नया कैलेंडर जो बनाया, तो तब उन्होंने 1 जनवरी को नया साल मनाने का एक जो रिवाज बनाया।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो वो 1 जनवरी को मनाने के लिए उन्हें एक साल के 445 दिन करने पड़े।
रिवाज होना शुरू किया। हम्म हम्म। ओहो। ओके।
21 मार्च को मनाया जाता था उससे पहले।
हम्म हम्म।
तो जब उन्होंने 1 जनवरी को मनाने का एक ट्रेंड बनाया, एक ट्रेंड सेट किया, तो उसके लिए उन्हें वो वाले साल को 445 दिन का करना पड़ा, 1 जनवरी लाने के लिए।
हम्म हम्म। ओके। बहुत नई सी बात है ये, एक बहुत अलग और नई बात है।
जी बिल्कुल। तो हाँ, और एक चीज़ और बताऊंगा, विश्व भर में एक साथ मनाया जाता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
हम ये समझते हैं कि एक साथ सारा आ, मनाया जाता है, लेकिन जैसे जैसे घड़ी की सुइयां आगे सरकती हैं वैसे वैसे ही ये साल हर देश में अलग अलग समय पर आता है।
हम्म हम्म। आगे बढ़ता मनाया जाता है, ठीक है।
अब अगर बात करें कि विश्व में सबसे पहले नया साल कहाँ मनाया जाता है, तो वो है एक समोआ और क्रिसमस आइलैंड है, जहां पर भारतीय समय के अनुसार 31 दिसंबर जब होती है, भारतीय समय के अनुसार तीन बजकर छत्तीस मिनट पर, जब भारत में तीन बजकर छत्तीस मिनट इकतीस दिसंबर को होते हैं दोपहर के, तो वहां पर नया साल शुरू हो जाता है।
हम्म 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 हम्म। ओके। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। दोपहर के पीएम। ओके, ठीक है।
वहां पर सबसे पहले नया साल आता है।
हम्म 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 हम्म।
इसी तरह सबसे आखिर में नया साल कहाँ आता है, वो है अमेरिका का एक आइलैंड है, उसका नाम मैं आपको बताऊंगा माइनर आउटलाइंग आइलैंड।
हम्म हम्म हम्म
वहां पर एक जनवरी भारतीय समय के अनुसार, जब भारत में एक जनवरी के शाम पांच बजकर पैंतीस मिनट होते हैं तो वहां पर नया साल तब आगमन होता है नए साल का।
हम्म हम्म, आगमन होता है, शुरू होता है, बिल्कुल।
जी, तो ये मैं अपने दर्शकों के लिए थोड़ी सी जानकारी बताना चाहूँगा कि नया साल किस तरह, कहाँ कहाँ पर और कैसे मनाया जाता है और किस किस समय पर मनाया जाता है।
हम्म हम्म हम्म,
तो चलिए, आज नए साल पर पहले कार्यक्रम की शुरुआत हमने इस विषय से की है, तो नया साल आप सभी के लिए बहुत बहुत मुबारक हो।
बिल्कुल। बहुत मंगलमय आए, बिल्कुल। आगे हम अपना विषय लाते हैं।
जी।
कोरोना पंजाब में काफ़ी ज़्यादा अपने पैर पसार रहा है, जिसको लेकर अ, स्वास्थ्य विभाग ने भी काफ़ी चिंता व्यक्त की है।
जी जी बिल्कुल। जी, बहुत चिंता की बात है ये।
तो अ, अगर बात करें तो अ, लोग सावधान बेशक नहीं है, पर अगर एक अ, पटियाला में भी कह रहे बीते दिनों एक की मरीज की मौत हो चुकी है omicron से ही।
जी जी।
तो अ, मतलब हम क्या कह सकते हैं, कुल अगर बात हम करें तो अ, पहली लहर भी हमने देखी है, दूसरी लहर भी देखी है, तो अ, ये तीसरी लहर हम कह सकते हैं कि ये शायद उसी का संकेत है omicron.
जी। जी।
तो अ, सरकार जो है इस पर क्यों अभी तक कई जगहों पर तो नाइट कर्फ्यू लगाया गया है, पर अगर पंजाब में ये तेज़ी से पैर अपने पसार रहा है तो यहाँ पर क्यों कोई मतलब कि एक्शन नहीं लिया जा रहा है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, कोविड का जो नया वेरिएंट omicron आया है उसकी वजह से एक दहशत का माहौल पैदा हुआ है, क्योंकि जो विशेषज्ञ हैं वो ये कह रहे हैं कि डेल्टा वेरिएंट से ज़्यादा आक्रामक और ज़्यादा तेज़ी से फैलने वाला वेरिएंट है omicron.
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म हम्म omicron, बिल्कुल। हम्म हम्म
और एक बात आपको बताऊंगा कि पिछले छः महीने हमने बहुत ठीक तरीके से एक तरह से गुजारे हैं।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
जब से नई गाइडलाइंस आई, जो पाबंदियां थी वो हट गई, सब जगह पे सब कारोबार सब कुछ शुरू हो गया, फुल कैपेसिटी के साथ बसेस और रेलगाड़ियां वो भी शुरू हो गई।
हम्म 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 हम्म,
लेकिन उन छः महीनों में पहली बार एक दिन में 407 केस पंजाब में कल आए, दो जनवरी को।
कल आए, बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
एक दिन में 407 केस, ये छह महीने के बाद का आंकड़ा है कि छह महीने बाद हम फिर से उसी पोजीशन पर धीरे धीरे पहुंच रहे हैं।
हम्म हम्म बात का है लेटेस्टली, बिल्कुल बिल्कुल। और बहुत ज्यादा हैरानी वाली बात है कि इतने ज्यादा केस आ रहे हैं।
जी हाँ जी।
हम्म
और एक हफ्ते में अगर हम बात करें एक हफ्ते की, 27 दिसंबर से 2 जनवरी तक का एक हफ्ता अगर हम लेकर चलें तो इस दौरान पंजाब में जो केसेस हैं वो 10 गुना बढ़े हैं।
हम्म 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 हम्म
जिस तेज़ी से आप जिसकी बात कर रहे हैं, इस तेज़ी से अगर ये कोविड फैलेगा फिर से नए तरीके से, तो हम फिर उसी दूसरी लहर को सामने रखकर अगर सोचना चाहें तो हम उस चीज़ को अगर सामने रखें तो रूह कांप उठती है कि वो क्या मंजर था, क्या बुरी हालत थी उस वक्त, लोगों को शमशान घाट तक में जगह नहीं मिल रही थी उनकी चिताएं जलाने के लिए।
हम्म हम्म। बिला वजह से बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल, बहुत ज़्यादा। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल, बहुत ज़्यादा बुरा, बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये इस इसलिए बता रहा हूं कि आने वाला समय जो है बहुत ही कठिन है, बहुत ही गंभीर स्थिति पैदा हो सकती है। इसलिए सरकार को नई अगर थोड़ी सी पाबंदियां लगानी भी पड़े तो लोगों की जान बचाने के लिए इसमें कोई हर्ज नहीं है।
हम्म हम्म हम्म। नहीं, मेरे को लगता है कि ये कहीं इलेक्शंस के कारण तो नहीं ये अपना मतलब कि इजीली ले नहीं रही सरकार, ये क्या कह सकते हैं इसको?
या देखिए इलेक्शंस में बिजी भी हो सकते हैं, कुछ सरकार का भी इस तरफ पूरी तरह ध्यान नहीं है, लेकिन देखिए स्वास्थ्य विभाग को जो है वो अपना काम करना है।
क्योंकि रैलियां तो यहाँ पे जो कि त्यो हम्म हम्म हम्म।
सरकार का एक अलग से विभाग है, स्वास्थ्य विभाग को सरकार को ये रिपोर्ट सौंपनी है कि कैसे कैसे कितनी तेजी से केसेस बढ़ रहे हैं, तो उसका जो थोड़ा बहुत असर है वो पाबंदियों की तरफ थोड़ा जाना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जाना चाहिए बिल्कुल, क्योंकि एक की तो मौत भी हो चुकी है।
जी नहीं, तीन लोग मर चुके हैं आज तक का अगर आंकड़ा देखें पंजाब में, पंजाब में अब तक तीन लोगों की मौत हो चुकी है।
टोटल पंजाब में, पंजाब में, पंजाब में तीन। ओके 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 ओके। हम्म।
तो ये बहुत ही जी बढ़ रहा है और तेजी से बढ़ रहा है, हम फिर उसी पोजीशन की ओर ही जा रहे हैं।
ये तो आंकड़ा बढ़ ही रहा है धीरे धीरे, बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो इसलिए अगर हम ये सोचें कि अगर कोविड से हमें बचना है तो हमें उन सभी जो नियम हैं, जो गाइडलाइंस थी जितनी भी थी, उन सभी का पालन करना होगा और सख्ती से करना होगा।
हम्म हम्म। बिल्कुल करना पड़ेगा, बिल्कुल।
जी।
तो इसी के साथ हम अपने अगले मुद्दे पर आते हैं। बात करेंगे चाइना की।
जी।
चाइना इस वक्त पानी की भारी किल्लत से जूझ रहा है।
जी जी।
कहा जा रहा है कि जो अगर बात करें चीन में जल को लेकर तो जो हालात हैं अरब देशों से भी ज़्यादा इसके गंभीर बने हुए हैं।
जी।
चाइना में बीस प्रतिशत आबादी है, परंतु उसके बदले में जो पानी है केवल सात प्रतिशत रह गया है। ये वाकई में ही काफ़ी, क्योंकि कहा जाता है कि अगर जल है तो जहान है, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
जी। जी बिल्कुल। जो बात आपने कही वो मैं फिर से दोहराऊंगा कि चाइना में पूरी दुनिया की 20 प्रतिशत आबादी है। चाइना सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड देश है, सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश।
बिल्कुल।
तो पूरी दुनिया की 20 प्रतिशत आबादी चाइना, अकेले चाइना में है।
बिल्कुल। हम्म हम्म। चाइना में। हम्म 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 हम्म।
और अगर उन सभी लोगों के लिए पूरी 20 प्रतिशत जितनी भी वहां पे आबादी है, उस पूरी आबादी के लिए अगर पानी का हम सोचें तो वो केवल वहां पर पूरी दुनिया का सात प्रतिशत पानी है उनके पास।
हम्म हम्म। कुछ भी नहीं साथ, बिल्कुल। हम्म हम्म।
उनकी बहुत सी सैकड़ों में कई नदियां जो हैं वो लुप्त हो चुकी हैं।
हम्म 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 हम्म।
लुप्त का मतलब ये है कि वो खत्म हो गई हैं, सूख गई हैं। उसकी वजह है उद्योगीकरण, उसकी वजह है डिजिटलाइजेशन, जो नवीनीकरण जो सब कुछ हो रहा है उसकी वजह से ये सारा जो आ, हम अगर देखें तो ये सारा प्रबंध चाइना सरकार जो भी कर रही है वो उनकी 20 प्रतिशत आबादी के लिए कम है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। बहुत कम है, बिल्कुल। हम्म हम्म।
पानी वहां पर बहुत ज़रूरी है और आने वाले समय में तो वहां के चीन के अधिकारियों ने यहां तक कह दिया है कि ग्वांगझू और एक और प्रांत है, मैं उसका नाम भूल रहा हूं, वो दो प्रांतों में आने वाले इस साल में 2022 में सूखा, गंभीर सूखा पड़ सकता है।
ओहो, ओके। हम्म हम्म।
तो ये बहुत गंभीर स्थिति वहां पर बनी हुई है।
हम्म।
और चाइना की जो सरकार है वो धीरे धीरे हिंद महासागर और बाकी के देशों पर, जैसे भारत के अरुणाचल प्रदेश पर भी उन्होंने अभी पिछले हफ्ते ही दावा जताया है, तो उनकी नज़र बाकी के पड़ोसी राज्यों के एरियाज पर, क्षेत्रों पर और साथ में उनकी नदियों पर, उनके जल पर नज़र है उनकी कि हम वहां से किसी तरीके से लें।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म। पानी हम्म हम्म।
चाइना में इस वक्त जो भूजल है, जो भूमि के अंदर का जल है, वो भी पीने योग्य नहीं रहा।
हम्म हम्म हम्म।
वो भी उसका उसकी वजह भी औद्योगिकरण ही बताई जा रही है, जो रिपोर्ट आई है उसमें कि औद्योगिकरण के कारण जो पानी है, जो भूमि के अंदर का भूमिगत पानी है, वो भी इतना दूषित हो चुका है कि लोग उसे भी पीने के लिए का यूज नहीं कर सकते।
हम्म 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 हम्म। लाइक में बिल्कुल। हम्म हम्म।
उसको सिर्फ आ, आ, नहाने के लिए या इस तरह के कामों के लिए ही यूज किया जा सकता है।
हम्म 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 हम्म।
तो पीने योग्य पानी वहां पर धीरे धीरे कम होता जा रहा है और आने वाले समय में वहां पर सूखे की गंभीर स्थिति पैदा हो सकती है।
बिल्कुल, अगर पानी स्वच्छ नहीं होगा तो नेचुरली बीमारियां तो खुद ही अपने आप घर करेंगे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, बीमारियां तो होंगी ही।
हम्म हम्म। तो हर बार की तरह इस बार भी हम अपने कार्यक्रम का समापन अपने आज के विचार से करेंगे। कहा जाता है, सभी परिस्थितियों में संतुलन बनाए रखना प्रसन्नता की चाबी है। जी विकास जी।
जी आ, सुख हो या दुख हो, किसी भी परिस्थिति में हमें अपने मनोभाव का, मनोस्थिति का संतुलन यदि हम बनाए रखें तो वही एक सुख की चाबी है कि उसी से ही हमें सुख प्राप्त होगा।
होगा, बिल्कुल।
यदि हम ये नहीं है कि दुख के समय में इतना अधिक दुखी हो जाएं कि हम कोई काम ही ना कर पाएं, यार या खुशी के टाइम में इतना खुशी से फूले ना समाएं कि आसमान पर ही उड़ने लगे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये एक संतुलन बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी में, वही है कि उसी से हम सुख प्राप्त कर सकते हैं।
बिल्कुल। तो आज हमने चर्चा की है पिछले सप्ताह के कुछ खास मुद्दों के बारे में। अगले सप्ताह हम फिर हाजिर होंगे देश विदेश के कुछ खास मुद्दे लेकर। अजीत वेब टीवी देख रहे सभी दर्शक इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए। अब हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।
ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਪਲਬਧ ਹੈ। Facebook ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਅਜੀਤ ਦਾ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪੇਜ Daily Ajit ਤੇ ਹਾਂ, ਨਾਲ ਹੀ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪੇਜ ਲਾਈਕ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ। ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਬਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਸਾਡਾ Facebook page Ajit Samachar Hindi. YouTube ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀਡੀਓ ਖਬਰਾਂ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਅਜੀਤ ਦਾ official YouTube channel Ajit web TV. ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਅਜੀਤ ਹੁਣ Twitter ਤੇ Instagram ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਉਪਲਬਧ ਹੈ। Twitter ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਫੋਲੋ ਕਰੋ Daily Ajit ਤੇ Instagram ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਬਲੂ ਟਿਕ ਵਾਲਾ ਸਾਡਾ।